आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ Top5Scooters के बारे में जो कि इंडियन मार्केट में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। तो अगर आप भी प्लान कर रहे हो एक पेट्रोल scooter खरीदने की 2024 के अंदर, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव हो सकती है। और ये जो पांच Scooters मैं आपको बताने वाला हूँ ये इंडियन मार्केट में काफ़ी पहले से चल रही है और लोग इसे खरीदना काफ़ी ज़्यादा पसंद करता है। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो ऐसे और नए वीडियोस के लिए आप चैनल को subscribe भी कर दें ताकि आपको हमारे वीडियोस मिले सबसे पहले। तो पाँच नंबर पर दो scooter आ जाती है, पहला है हीरो प्लेजर प्लस और दूसरा है होंडा डियो। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें प्लेजर प्लस के बारे में, हालांकि होंडा डियो के साथ भी आप जा सकते हो, वो भी एक अच्छा प्रोडक्ट है, लेकिन जो हीरो प्लेजर प्लस है इसमें आपको काफ़ी अच्छा खासा features देखने को मिल जाती है प्राइस के अकॉर्डिंग, इसीलिए हम लोग पहले इस scooter के बारे में बात कर लेते हैं। और स्पेशली गर्ल्स के लिए हीरो प्लेजर प्लस scooter एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकती है। साथ ही ये जो scooter है ये काफ़ी ज़्यादा कलर ऑप्शंस के साथ आपको मिल जाती है और कंपनी जो है कुछ ना कुछ अपडेट्स हर साल इस scooter में लाती रहती है। इस scooter में आपको मिल जाती है LED headlamps with DRL option और ये scooter आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और बिना ब्लूटूथ कनेक्टिविटी दोनों ऑप्शन के साथ मिल जाती है। साथ ही इंजन की अगर बात करें तो 110 सीसी का इंजन आपको इस scooter में मिल जाती है, जो कि 8.15 PS का पावर और 8.70 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है। वहीं पे व्हील्स एंड टायर्स की बात करें तो 90 बाई 90 10 इंचेस का टायर्स आपको आगे और पीछे दोनों ही व्हील्स में देखने को मिल जाती है। अब इस scooter की कुछ features की बात करें तो इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम यानी जो आईबीएस टेक्नोलॉजी वो आपको देखने को मिल जाती है। साथ ही LED headlamp setup with DRLs, analogue digital instrument cluster with Bluetooth connectivity और एक अच्छा खासा बड़ा बूट स्पेस आपको देखने को मिल जाती है, जहां पे आपको एलईडी लैंप भी देखने को मिलेगा। हालांकि इसका जो फ्यूल टैंक का जो कैप है वो आपको सीट के नीचे ही देखने को मिलेगा, तो ये कमी थोड़ी सी scooter में है। बाकी scooter में फ्रंट में ग्लव बॉक्स भी आपको देखने को मिल जाती है, यूएसबी चार्जिंग सॉकेट भी दिया गया है। तो ये सारे features आपको scooter में देखने को मिल जाती है। माइलेज की अगर बात करें तो 50 से लेकर 55 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज आपको हीरो प्लेजर प्लस scooter से मिल सकती है। और scooter का जो सीट हाइट है वो 765 mm की है, तो छोटे हाइट के जो लोग हैं वो भी बहुत ही इजीली scooter को चला सकते हैं। अब प्राइस की अगर बात करें तो इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो स्टार्ट हो जाती है 72,713 रुपीज़ से, यानी बहत्तर हज़ार सात सौ तेरह रुपये से। चलिए अगर फोर्थ नंबर की scooter की बात करें तो यहाँ पे आ जाती है टीवीएस एनटॉर्क 125 और 125 सीसी सेगमेंट की Scooters जो है उस सेगमेंट में ये scooter को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाता है। अब टीवीएस एनटॉर्क में भी काफ़ी सारे वेरिएंट्स आपको देखने को मिल जाती है। इन किलोमीटर पर लीटर का माइलेज आपको scooter में देखने को मिल जाएगी। सीट हाइट की अगर बात करें तो 775 mm का सीट हाइट scooter में मिलती है, तो प्लेजर प्लस के मुकाबले थोड़ी सी ऊंची ये scooter है। अब इस scooter का एक्स शोरूम प्राइस की अगर बात करें तो इसका जो बेस वेरिएंट है उसका प्राइस स्टार्ट हो जाती है 84,636 रुपीज़ से और इसका जो टॉप एंड वेरिएंट जो कि एक्सटी वेरिएंट है उसका एक्स शोरूम प्राइस जाती है one lakh four thousand six hundred forty one rupees तक। चलिए थर्ड नंबर के scooter की बात करें तो ये भी 125 सीसी का scooter है और इसका नाम है सुजुकी एक्सेस 125।
इंजन की अगर बात करें तो 125 सीसी का इंजन आपको scooter में देखने को मिलती है, जो कि 8.7 पीएस का पावर और 10 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है। व्हील्स एंड टायर्स की अगर बात करें तो सामने में आपको 12 इंच के टायर्स और पीछे में आपको 10 इंचेस के टायर्स देखने को मिल जाती है। इस scooter में भी आपको डिस्क एंड ड्रम दोनों ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। बाकी scooter में भी एलईडी हेडलैम्प्स आपको देखने को मिल जाएगा, एलईडी पोजीशन लैंप्स भी दिया गया है और साथ ही digital instrument cluster with smartphone connectivity आपको इस scooter में भी देखने को मिल जाएगी। हालांकि इसका जो बेस मॉडल है इसमें आपको नॉर्मल एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलेगा, सिर्फ इसका जो टॉप एंड मॉडल है उसी में आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलती है। और इसी के साथ इस scooter का जो टॉप एंड मॉडल है उसमें आपको टर्न बाय टर्न नेविगेशन का फीचर भी देखने को मिल जाएगा। बूट स्पेस की अगर बात करें तो 21.8 लीटर का बड़ा साइज का बूट स्पेस आपको scooter में देखने को मिल जाती है। साथ ही आपको एक्सटर्नल फ्यूल फिलिंग भी देखने को मिल जाएगी। फ्रंट में ग्लव बॉक्स और यूएसबी चार्जिंग सॉकेट भी scooter में दिया गया है। तो features के मामले में काफी सारे features आपको इस scooter में मिल जाती है। माइलेज की अगर बात करें तो 45 से लेकर 50 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज आपको scooter से मिल सकती है। सीट हाइट की अगर बात करें तो 773 mm का सीट हाइट आपको मिल जाती है। और प्राइसिंग की अगर बात करें तो इसका जो बेस मॉडल का एक्स शोरूम प्राइस है वो है 79,899 रुपीज़। वहीं पे इसका जो टॉप एंड मॉडल है जो कि स्मार्टफोन कनेक्टिविटी के साथ आती है उसका एक्स शोरूम प्राइस चली जाती है 90,500 रुपीज़ तक। चलिए अगर सेकंड नंबर के scooter की बात करें तो यहाँ पे आ जाता है टीवीएस कंपनी का जुपिटर scooter. और ये scooter आपको 110 सीसी और 125 सीसी दोनों वेरिएंट्स में देखने को मिल जाती है। लेकिन इसका जो 110 सीसी वाला जो वेरिएंट है वही India में ज़्यादा पॉपुलर है 125 सीसी के मुकाबले। इंजन की अगर बात करें तो 110 सीसी का इंजन आपको scooter में मिल जाती है, जो कि 7.88 पीएस का पावर और 8.8 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है। व्हील्स एंड टायर्स की बात करें तो आगे और पीछे दोनों में ही आपको 12 इंचेस के टायर्स मिल जाती है। साथ ही आपको scooter में disc brake and drum brake दोनों ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। साथ ही आपको scooter में एलईडी हेडलैम्प्स भी देखने को मिल जाएगा, लेकिन इसका जो बेस मॉडल है वहाँ पे आपको हेलोजन लैंप ही देखने को मिलेगा। बाकी scooter का जो टॉप एंड मॉडल है वहाँ पे आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी मिल जाती है स्मार्टफोन कनेक्टिविटी के साथ, लेकिन इसका जो बेस मॉडल है वहाँ पे आपको एनालॉग मीटर मिलेगा। वहीं पे scooter में भी आपको अंडर सीट स्टोरेज देखने को मिल जाती है, एक्सटर्नल फ्यूल फिलिंग भी दिया गया है और साथ ही यूएसबी चार्जिंग सॉकेट भी मिल जाती है जो कि ऑप्शनल है। अब scooter के माइलेज की अगर बात करें तो 50 से लेकर 55 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज आपको इस scooter से भी मिल जाती है। सीट हाइट की अगर बात करें तो 765 mm का सीट हाइट है, तो हीरो प्लेजर प्लस के तरह ही इसका सीट हाइट दिया गया है। अब scooter की प्राइसिंग की अगर बात करें तो इसका जो बेस मॉडल है उसका एक्स शोरूम प्राइस है seventy three thousand three hundred forty rupees और इसका जो टॉप एंड वेरिएंट है जो कि स्मार्टफोन कनेक्टिविटी के साथ आती है उसका एक्स शोरूम प्राइस है eighty nine thousand seven hundred forty eight rupees. तो scooter में भी काफ़ी सारे वेरिएंट्स आपको देखने को मिल जाती है और हर वेरिएंट का प्राइस जो है डिफरेंट है, तो आप अपने हिसाब से कोई भी वेरिएंट scooter का ले सकते हैं। वहीं पे इस लिस्ट में पहले नंबर का scooter की बात करें तो यहाँ पे आ जाता है होंडा एक्टिवा। और इस scooter के बारे में India के अंदर सभी लोग जानते हैं और ये scooter का लुक जो है ये काफ़ी बेसिक्स आपको देखने को मिलेगा और features भी आपको कुछ ज़्यादा खास देखने को नहीं मिलती है। इस scooter में आपको मिल जाती है 109 सीसी का इंजन, जो कि 7.8 पीएस का पावर और 8.9 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है। व्हील्स एंड टायर्स की बात करें तो आगे में आपको 12 इंच और रियर में आपको 10 इंचेस के टायर्स देखने को मिल जाएगी। features भी आपको इस scooter में काफ़ी बेसिक सा मिलता है। इसका जो टॉप एंड मॉडल है वहाँ पे आपको एलईडी हेडलैम्प देखने को मिल जाएगी, लेकिन इसका जो बेस मॉडल है वहाँ पे आपको हेलोजन सेटअप ही देखने को मिलेगा। साथ ही scooter में कोई भी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को नहीं मिलती है, सारे ही मॉडल में आपको एनालॉग सिस्टम ही देखने को मिलेगा। इसका एक एच स्मार्ट वेरिएंट भी आता है जहाँ पे आपको कीलेस एंट्री जैसे फीचर देखने को मिल जाती है। बूट स्पेस की अगर बात करें तो 18 लीटर का बूट स्पेस और एक्सटर्नल फ्यूल फिलिंग भी scooter में दिया गया है। माइलेज की अगर बात करें तो scooter में आपको 50 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज देखने को मिल जाती है। बाकी सीट हाइट की बात करें तो 765 mm का सीट हाइट scooter में दिया गया है, जो कि टीवीएस जुपिटर के साथ सिमिलर है। चलिए अब होंडा एक्टिवा की प्राइसिंग की अगर बात करें तो इसका जो बेस मॉडल है उसका एक्स शोरूम प्राइस है seventy six thousand two hundred thirty four rupees. बाकी जो इसका टॉप मॉडल है उसका एक्स शोरूम प्राइस जाती है eighty two thousand two hundred thirty four rupees तक। तो यही थे टॉप फाइव पेट्रोल scooter जो कि इंडियन मार्केट में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। तो 2024 में अगर आप प्लान कर रहे हो एक पेट्रोल scooter खरीदने की तो इन पांचों में से कोई भी scooter आप बेझिझक खरीद सकते हो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी करके जाइए। मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.